हे गाइस अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel cook with kahkasha में आपका स्वागत है। सो चलिए आज बनाते हैं chicken biryani. सो उसके लिए मैंने ले लिए दो बड़े साइज़ के टमाटर चॉप्ड करके कुछ khade garam masale ले लिए हैं। फिर मैंने 100 ग्राम दही ले लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है 700 ग्राम chicken लिया है, सात चार से पाँच हरी मिर्च ली है स्लाइस करके। तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, उनको बारीक चॉप कर लिया है। फिर उसमें डाला है रिफाइंड ऑयल और उसमें डाल दिया है प्याज को फ्राई होने के लिए। जब अच्छे से प्याज को थोड़ा सा हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए, उसमें डाल दीजिए khade garam masale और इनको अच्छे से कर लीजिए फ्राई। ज़्यादा फ्राई नहीं करिएगा, हल्का गोल्डन होने तक इसको फ्राई कीजिए आप। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए, गोल्डन कलर आ जाए, उसके बाद इसमें डाल दीजिए अपना chicken और इसको भी फ्राई कर लीजिए अच्छे से। इसमें पानी बिल्कुल मत डालिएगा क्योंकि chicken अपना जो पानी होता है वो छोड़ता है, तो पानी प्लीज़ मत डालिएगा। इसको अच्छे से इसमें फ्राई कीजिए। chicken में भी जब एक अच्छा सा कलर आ जाए, एक अच्छा सा टेक्सचर आ जाए, तो आप इसमें डालिए अदरक लहसुन का पेस्ट और फिर इसके बाद डालिए इसमें दही, फिर डाल दीजिए टमाटर। जितनी भी आपने चीज़ें ली थी वो सब इसमें डाल दीजिए। हरी मिर्च डाल दीजिए इसमें जो आपने बीच में से स्लाइस की हुई थी वो डालिए और फिर फ्राई कीजिए बहुत अच्छे से इसको। सब चीज़ों को अच्छे से मिला करके सारे मसालों को अच्छी तरह से भून लीजिए, फ्राई कर लीजिए। और देखिए chicken अपने आप ही इसमें से थोड़ा थोड़ा पानी जो हो रहा है वो निकल रहा है, जो इसमें एक्स्ट्रा पानी होगा वो खुद ही निकल जाएगा। आप अच्छे से फ्राई होने के बाद इसमें डालिए biryani masala और ये होममेड biryani masala है। अगर आपको इसकी रेसिपी जाननी है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करिए। ये दिल्ली स्टाइल biryani masala है, आपको अगर रेसिपी जाननी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। सो आप फिर इसको ढक कर के छोड़ दीजिए थोड़ी देर, इसका पानी ख़त्म होने तक के, और फिर इसको अच्छे से सौटे कर लीजिए सारा। जब तक इसमें ऑयल ऊपर ना आ जाए तब तक इसको फ्राई कीजिए। और जब ये फ्राई हो जाए तो आपने जो भिगा करके चावल रखे थे वो डाल दीजिए इसमें। मैंने यहाँ 700 ग्राम चावल लिए हैं। आपके पास जितने भी हों आप किसी चीज़ से इसको मेज़र कर लीजिए, कप से, ग्लास से, जो भी आपके पास हो। मैंने करीबन दो ग्लास चावल लिए थे और मैंने मैंने दो ग्लास चावल लिए थे तो इसमें तीन ग्लास पानी डाल दिया है। फिर डाल दिया है salt, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए। फिर इसको दम पे छोड़ दीजिए, दम हो जाए तो फिर इसमें कलर डाल दीजिए, फूड कलर लीजिए, उसमें पानी डालिए और उसको घोलिए, फिर इसमें डाल दीजिए और उसके बाद इसको दम करने के लिए छोड़ दीजिए। पाँच मिनट के बाद इसको जब निकालेंगे आप तो ये रेडी हो चुकी होगी। आप चाहें तो इसमें ऊपर से प्याज का ऊपर से डाल सकते हैं, प्याज फ्राई हुई हुई वो भी अच्छी लगती है। मैंने बहुत सिंपल तरीके से बनाया है, बहुत इजी तरीके से बनाया है। आप ट्राई कीजिए, आपको अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ सपोर्ट मी। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching a video.